वीडियो शुरू करने से पहले ये लाल कलर का सब्सक्राइब लिखाओ बटन जहां कहीं भी आपको दिखाई दे रहा है इसपे क्लिक करके इसका कलर चेंज कर दो और इसपे क्लिक करने के बाद में इसके पास में आपको ये जो घंटी का निशान दिखाई देगा मेक शियर के आपने इसपे भी क्लिक कर रखा है ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए हेलो एविवान वेल्कम बैक तो अनादर वीडियो और आज के इस वीडियो में ज्यादा कुछ खास तो नहीं है पर मैंने एक चीज परचिस किये जो कि मैं आपको यहां पे दिखा रहा हूं अन्बॉक्स करके तो यह बेसिकली है ग्रीन कलर का कर्टन है बड़ा सा काफी ब वीडियो के लोग बनाते हैं वो सब इसको बूलाता है ग्रीन स्क्रीन तो फिर सबस्के के बेक लाए क्रण जो है वो भी बेक्रांड में रख सकते हो और बड़ी-बड़ी मूवी में ये चीज होती है उसके लबाए आप जो डेली-णीज चैनल से वीज देखते हो के लब आप और भी ज्यादा कुछ जानना जाते हो कि यह चीज को आपको कैसे यूज करना है और क्या कुछ इसका पीछे अभी मैंने अप्लाय कर दिया अपना ये ग्रीन स्क्रीन और अभी मैं आपको दिखाऊंगा इसका जादू कि कैसे आप जो है इसको यूज कर सकते हो तो अभी तक यह बिल्कुल रॉफ फुटेज अभी तक मैंने इसमें कुछ भी चेंज नहीं किया और चलिए अभी म आपने पीछे आप बैक्राउंड में यूज कर सकते हो तो इससे पहले क्या था कि मेरे पास काफी ज्यादा स्पेस था उस घर में मेरे पास कई सारी ऐसी वाल्स थी जो कि बिल्कुल ब्लैंक थी जिनको मैं यूज कर सकता था अपने वीडियो में पर अभी यहाँ पे कुछ स्पेस कर में और अभी मैं टेंपरेरी यहाँ पर सेटल हूँ तो यहाँ पर मेरा बैक्राउंड कुछ सेट नहीं हो पा रहा था अच्छे से इसके लिए मैंने यह पर्चेस किया है और इसका कैसा एफेक्ट है वह आप देखी सकते हो और कितना यूसफुल है वह भी आपने सब्सक्राइब काफी हो जाता है इसके पीछे जो भी वाल है प्लें तो फिर ठीक है पर अगर किसी चीज के ऊपर आपने इसको लगा रखा है तो पीछे की चीज़ें आपको इसमें ट्रांस्पेरेंट हो जाती है दिखाई देती है आर पार तो उसके लिए थिकनेस आपको पता चल जाएगी और गाइस इसके साथी साथ मैंने एक और चीज़ भी पच्छेस की है तो आपका जो मॉबाइल का चार्जर होता है उसका जो अडप्टर होता है उसके पास मैं से उसकी केबल काफी बार जो है टूर जाती है जैसे कि मेरी अगर मैं बात करूँ तो आपके लिए लिए लिखा है तो चली अभी देखते है वीडियो में कौनसी केबल मैंने पर्चेस की है यह गाइस जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने पर्चेस की है मीवी की तरफ से आने वाली यह दो केबल जिसमें से एक तो है USB Type-C की और दूसरी जो अपनी Micro USB होती तो वो भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा वीडियो में और यह आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने Amazon से इसको पर्चेस किया है तो काफी अच्छी कासी पैकिंग में मिली है बिल्कुल ब्रैंड न्यू और इसको ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर मिल जाती है सब्सक्राइब करते हो तो काफी अच्छी कासी लंबाई के साथ आपको यह केबल मिल जाती है तो अगर आपको इन दोनों में से कुछ भी पर्चेस करना है केबल हो चाहे आपको ग्रीन स्क्रीन तो उनके लिए बैस्ट बाइल लिंक्स जो है वह मैं नीचे से यूज कर रहा हो इसके कंडिशन अभी भी कैसी है वह आप वीडियो में देखी सकते हो बस यह था एक बहुत ही शॉट एंड सिंपल सा वीडियो तो उमीद करता हो कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज डू ला आत्रों